लॉरेंस बिश्नोई जो कभी कॉलेज का छात्र था और कैंपस राजनीति में शामिल था, आज भारत के सबसे बड़े कुख्यात गैंगस्टरों में से एक बन गया है। लॉरेंस बिश्नोई की अपराध की दुनिया काफ़ी बड़ी है और इसे खत्म कर पाना काफ़ी बड़ी चुनौती है। Baba Siddique की हत्या के बाद एजेंसियों से लेकर आम आदमी की जुबान पर बस एक ही नाम है, वो है लॉरेंस बिश्नोई। लॉरेंस बिश्नोई इस वक्त गुजरात की साबरमती जेल में बंद है और Baba Siddique murder केस में यह तो साफ हो चुका है कि इस क्राइम के पीछे भी लॉरेंस बिश्नोई का ही हाथ है। इससे पहले साल 2022 में पंजाब के मानसा गांव में पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या, 2023 में खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की हत्या का भी आरोप है। लॉरेंस बिश्नोई की हिट लिस्ट में कुछ बड़े नाम भी शामिल है, जिसमें सलमान खान का नाम भी है। यह मुद्दा खान के काले हिरण शिकार मामले में शामिल होने के बाद से शुरू हुआ था। बिश्नोई समुदाय में काले हिरण का बहुत सम्मान किया जाता है। सलमान खान पर निगरानी रखने के लिए बिश्नोई ने अपने सहयोगी संपत नेहरा को भेजा था, लेकिन नेहरा को हरियाणा पुलिस के विशेष कार्य बल ने गिरफ्तार कर लिया। मौके पर पुलिस बल के आ जाने के कारण अप्रैल 2024 में हुए गोलीबारी का प्रयास भी विफल रहा। छात्र नेता से गैंगस्टर बने बिश्नोई 22 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को को पंजाब के फाजिलका अबोहर में पुलिस कांस्टेबल के घर जन्मे लॉरेंस बिश्नोई आम लोगों की तरह एक साधारण परिवार में जन्मे थे। बिश्नोई उन्नीस साल की उम्र में फाजिलका के सीमावर्ती गांव से चंडीगढ़ आ गए थे। लॉरेंस बिश्नोई पढ़ाई के साथ ही जल्दी छात्र राजनीति में भी आ गए। कॉलेज के दिनों में राजनीति में आते ही लॉरेंस का कानून व्यवस्था के साथ टकराव शुरू हो गया था और कॉलेज के समय में ही लॉरेंस के खिलाफ हत्या के प्रयास का मामला दर्ज किया गया। बेशक चंडीगढ़ और मोहाली में उनके खिलाफ पहले मामले छात्र राजनीति का नतीजा था, लेकिन उन्होंने वहीं से क्राइम की दुनिया में एंट्री ले ली थी। कॉलेज के दौरान ही लॉरेंस बिश्नोई जुर्म की दुनिया में कदम बढ़ा चुका था। उसके खिलाफ पहली एफआईआर हत्या के प्रयास की थी। उसके बाद अप्रैल 2010 में एक और एफआईआर हुई अतिक्रमण की। फरवरी 2011 में बिश्नोई के खिलाफ मारपीट और सेल फोन लूटने का मामला दर्ज किया गया था। यह तीनों मामले उसके छात्र राजनीति के दिनों से जुड़े हुए हैं। लॉरेंस बिश्नोई स्टूडेंट पॉलिटिक्स के साथ अपराध की दुनिया में दाखिल हुआ। जुर्म की दुनिया से लॉरेंस की एंट्री कराई थी फाजिलका के गैंगस्टर से नेता बने जसविंदर सिंह उर्फ रॉकी ने। चंडीगढ़ पुलिस के मुताबिक लॉरेंस बिश्नोई के खिलाफ शहर में सात एफआईआर दर्ज की गई थी, जिनमें से चार में उनको बरी कर दिया गया, जबकि तीन अभी भी लंबित थे। 2014 से वो जेल में बंद है। हालांकि साल 2015 में लॉरेंस बिश्नोई मोहाली पुलिस के हिरासत से भागने में कामयाब रहा था, लेकिन उसे जल्दी गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद से वो जेल के अंदर ही अपना नेटवर्क ऑपरेट कर रहा है। बिश्नोई गिरोह भारत में एक प्रमुख आपराधिक ताकत के रूप में उभरा है। यह समूह उच्च स्तर के संगठन के साथ काम करता है, जो कई गंभीर अपराधों के माध्यम से कानून प्रवर्तन को खुलेआम चुनौती देता है। लगभग 400 शूटरों के साथ उसने पूरे देश में एक बड़ा नेटवर्क बनाया हुआ है। उसके सुव्यवस्थित संचालन ने उसके गैंग को पूरे देश में अपनी मौजूदगी को मजबूत करने में मदद की है। बिश्नोई का नेटवर्क कनाडा, जर्मनी और अमेरिका तक फैला हुआ माना जाता है। यह एक ऐसा दशक है जिसमें पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, झारखंड और मध्य प्रदेश में उसके खिलाफ लगभग चार दर्जन मामले दर्ज है।
अब हम जानते हैं लॉरेंस बिश्नोई की क्राइम हिस्ट्री। साल 2011 में युवा अकाली दल के नेता विक्की मिड्डूखेड़ा, अब दिवंगत यानी कि उनकी मृत्यु हो चुकी है, ने पंजाब विश्वविद्यालय के छात्र संगठन एसओपीयू के अध्यक्ष के रूप में लॉरेंस बिश्नोई के नाम की घोषणा की। साल 2021 में हुए अपने दोस्त की हत्या का बदला मूसेवाला को निशाना बनाकर लिया। हालांकि लॉरेंस के दोस्त की हत्या के मामले में पुलिस जांच में मूसेवाला की ओर कोई इशारा नहीं किया गया था। साल 2013 तक बिश्नोई संगठित अपराध की दुनिया में किंग बन चुका था। खास तौर पर सुरक्षा देना और जबरन वसूली के रैकेट के साथ टारगेट किलिंग के मामले शामिल थे। बत्तीस साल का बिश्नोई जो अभी जेल में है, दो देशों में तीन क्राइम केस में शामिल रहा है। लेकिन यह बात उतनी दिलचस्प नहीं है जितनी यह कि उसने यह सब जेल में रहते हुए किया है, जहां वह पिछले दस सालों से है, जब वह बाईस वर्ष का था। और सबसे खास इसमें है सलमान खान। सलमान खान का नाम इसमें काफी ज्यादा आ रहा है क्योंकि सलमान खान को इस मामले में काफी ज्यादा बार धमकी मिल चुकी है, इसीलिए अभी सलमान खान की काफी सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। और आपने अभी देखा होगा सलमान खान ने अपनी एक नई कार भी खरीदी है, बुलेट प्रूफ कार दुबई से उन्होंने मंगवाई थी, सिर्फ इनके इनके ऊपर ये हमले हो रहे हैं इनसे बचने के लिए। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।